हेलो दोस्तों, मैं अंकित सिंह आप सभी लोगों का WisdomHubstudy पर स्वागत करता हूं। चलिए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं हमारा टेस्ट नंबर 23 और फुल लेंथ टेस्ट नंबर 3। तो इसमें जो क्वेश्चंस रहेंगे वो फिर से पूरे 100 रहेंगे और ये पूरा फुल लेंथ रहेगा जिसमें सभी विषयों का समावेशन रहेगा इन टेस्ट में। तो पहला प्रश्न है यहाँ पर, पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म प्रमुखतः क्या था? तो पूर्व वैदिक आर्यों का जो धर्म था वो मुख्यतः प्रकृति पूजा व यज्ञ करना उनका धर्म हुआ करता था। विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो यह स्थापित किया गया था लिच्छवी के द्वारा। निम्न में से कौन सिकंदर के साथ भारत नहीं आया था? तो सिकंदर के साथ भारत जो नहीं आया था उसका नाम था डायमैक्स, उसका नाम था। किस शासक को द्वितीय अशोक कहा जाता है? तो यहाँ पर जो कनिष्क है उसको द्वितीय अशोक के नाम से जाना जाता है। सल्तनत काल के गुप्तचर विभाग के प्रमुख को किस नाम से जाना जाता था? तो उन्हें जाना जाता था बरीद ए मुमालिक के नाम से। हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों की तिथि अनुसार सही क्रम अंकित करें। तो इसमें जो चार युद्ध लड़े थे हुमायूं ने, उनका सही क्रम यहाँ पर बताना है। तो इसमें है दोहरिया, चौसा, कन्नौज और सरहिंद, ये इसका सही क्रम है। निम्नलिखित चित्रकारों में से किसे जहांगीर ने नादिर उल जमा की पदवी दी थी? तो नादिर उल जमा की पदवी दिया था जहांगीर ने अबुल हसन को। पौंडीचेरी का प्रथम फ्रांसीसी गवर्नर कौन था? तो इसका नाम था फ्रांसिस डे। बसीन की संधि 1802 में किसके मध्य हुई थी? तो यह जो संधि थी बाजीराव द्वितीय तथा अंग्रेजों के मध्य हुई थी। अंग्रेजों ने रैयतवाड़ी बंदोबस्त कहाँ लागू किया था? तो इन्होंने ये व्यवस्था लागू करी थी मद्रास और बम्बई प्रेसिडेंसी में। कोल विद्रोह का काल कौन सा था? तो कोल विद्रोह जो है 1831 से 1832 के मध्य हुआ था। निम्न में से किस सातवाहन शासक का उल्लेख सांची स्तूप के दक्षिणी तोरण शिलालेख में किया गया है? तो उस शासक का नाम था यहाँ पर शातकर्णी। निम्न में से किस अंग्रेज गवर्नर ने मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर को हिंदुस्तान की कुंजी कहा था? तो इस अंग्रेज गवर्नर का नाम था यहाँ पर हेस्टिंग, वॉरेन हेस्टिंग इनका पूरा नाम था। टूरिया जंगल सत्याग्रह का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तो इस जंगल सत्याग्रह का नेतृत्व करता थे दुर्गा शंकर मेहता। त्रिभुज, चतुर्भुज तथा वृत्त आकृतियों का अंकन किस चित्रकला में पाया गया है? तो यह जो चित्रकला है उसका मांडना, मांडना चित्रकला में यह सारी आकृतियाँ पाई जाती है। नौकरी नायक लोकनाट्य में प्रमुख पात्र को क्या कहा जाता है? तो प्रमुख पात्र को यहाँ पर रंगा कहा जाता है। मध्य प्रदेश की लोक कलाओं में भवई क्या है? तो मध्य प्रदेश की लोक कलाओं में भवई लोक नाट्य है। मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो पर्यटन विभाग की स्थापना की गई थी 1978 में। उदयगिरी की किस गुफा में बराह अवतार का चित्रण है? तो यह गुफा नंबर है यहाँ पर 5।
काकड़ मठ के नाम से प्रसिद्ध शिव मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो इसका निर्माण करवाने वाले शासक का नाम था कीर्तिराज। मध्य प्रदेश के किस पठार को सरसों की हांडी कहा जाता है? तो मध्य भारत का पठार है, उसको यहाँ पर सरसों की हांडी कहा जाता है। किस चीनी यात्री ने मालवा की जलवायु को विश्व का सर्वश्रेष्ठ जलवायु कहा है? तो उस चीनी यात्री का नाम है यहाँ पर फाहियान। निम्न में से किस नदी का प्रवाह उत्तर दिशा में नहीं होता है? तो यहाँ पर प्राणहिता जो नदी है, इसका जो प्रवाह है वो उत्तर दिशा में नहीं होता है। गंगेऊ परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो यह केन नदी पर निर्मित है। काली मिट्टी प्रदेश के लगभग कितने प्रतिशत भूभाग पर विस्तारित है? तो यह लगभग 43.44% भूमि पर विस्तारित है। वर्ष 2018 में भारत सरकार द्वारा मध्य प्रदेश के चंबल क्षेत्र की बीहड़ की समस्याओं के निदान के लिए किस प्रोजेक्ट को शामिल किया गया? तो इस प्रोजेक्ट का नाम है ग्रीन एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट। वर्ष 2020 में इको पर्यटन विकास निगम ने कहाँ इको जंगल कैंप तैयार किया है? तो यह जगह का नाम है यहाँ पर रायसेन। रायसेन में यह प्रोजेक्ट लाया गया है। वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार प्रदेश के किस जिले में वन क्षेत्र में वृद्धि हुई है? तो यह जिला है यहाँ पर पन्ना जिला। मध्य प्रदेश राज्य जैव विविधता बोर्ड का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसके जो अध्यक्ष हैं उनका नाम होता है वन एवं पर्यावरण मंत्री। देश का प्रथम विश्व बांस सम्मेलन मध्य प्रदेश के किस जिले में आयोजित किया गया? तो जिले का नाम है यहाँ पर इंदौर जिला। यमुना एक्शन प्लान कब प्रारंभ किया गया था? तो यह प्रारंभ किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में। पृथ्वी पर मरुभूमि होने की संभावना अधिक होती है किस अक्षांश पर? तो यह 23 डिग्री अक्षांश के पास में अधिक संभावना होती है मरुभूमि होने की। संसार का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो किलायू सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। यह किस देश में है, यह मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइए। पंजशीर घाटी कहाँ अवस्थित है? तो यह अफगानिस्तान में अवस्थित है। नियाग्रा वाटरफॉल किन दो झीलों के बीच स्थित है? तो यह स्थित है ईरी और ओंटारियो झीलों के बीच में। उत्तर से शुरू कर दक्षिण की ओर नीचे दी गई पहाड़ियों का सही क्रम बताना है। तो इनका सही क्रम वाला ऑप्शन नंबर डी सही है, नल्लामलाई, नीलगिरी, जवादी और अन्नामलाई। नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है? तो यह यहाँ पर उत्तराखंड में स्थित है। अलमट्टी बांध किस नदी पर स्थित है? तो यह कृष्णा नदी पर स्थित है। जब मिट्टी में छोटी एवं कम गहरी नालियाँ बन जाती है तो यह किस प्रकार के अपरदन का प्रदर्शन करती है? तो यह जो अपरदन कहलाता है ये रील अपरदन कहलाता है। मध्य प्रदेश में सबसे अच्छे गुणवत्ता वाला संगमरमर किस क्रम की चट्टानों में पाया जाता है? तो यह सकोली क्रम की चट्टानों में पाया जाता है। मध्य प्रदेश में विश्व का सबसे बड़ा ग्लोबल स्किल पार्क किस देश के सहयोग से स्थापित किया गया है? तो यह सिंगापुर के सहयोग से स्थापित किया गया है। कृषक चेतना पत्रिका कहाँ से प्रकाशन होता है? तो इस पत्रिका का प्रकाशन जबलपुर से होता है।
वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार प्रदेश में जीरो से छः वर्ष के आयु के समूह का लिंगानुपात कितना है? तो इनका लिंगानुपात 918 है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार प्रदेश की साक्षरता दर राष्ट्रीय साक्षरता दर से कितनी प्रतिशत कम है? तो यह जो नंबर है यह 3.7 परसेंट कम है। भील जनजाति के विषय में रवोयतु क्या है? तो यह एक प्रकार का भील लंगोटी है। मध्य प्रदेश में फास्ट ट्रैक कोर्ट की स्थापना की गई, कब की गई थी? तो 1 अप्रैल 2001 को इसकी स्थापना की गई थी। मध्य प्रदेश के राज्यपाल लालजी टंडन, जिनका हाल ही में निधन हो गया था, यह किस वर्ष पद पर नियुक्त हुए थे? तो यह नियुक्त हुए थे जुलाई 2019 में। विधानसभा चुनाव 2018 के दौरान सर्वाधिक मतदान किस जिले में हुआ था? तो छिंदवाड़ा में सर्वाधिक मतदान हुआ था। निम्न में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है? तो स्थानीय स्वशासन से संबंधित कार्य जो नहीं है वह है लोक स्वास्थ्य का अनुरक्षण, बाकी स्वच्छता का प्रबंधन, जन उपयोगी सेवाएं और जन स्वास्थ्य सभी जो संबंधित है यह स्थानीय स्वशासन से संबंधित है, लोकल गवर्नेंस से। 2 जून 2014 को अस्तित्व में आए तेलंगाना राज्य के निर्माण के संबंध में किस आयोग का गठन किया गया था? तो श्री कृष्ण आयोग का गठन किया गया था। कौन से मौलिक अधिकार है जो केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त है? तो ऑप्शन नंबर सी अनुच्छेद 15, 16, 19, 29 और 30 ये भारतीय नागरिकों को प्रदान किए गए हैं। अब आप मुझे बताइए कि ये पांचों जो आर्टिकल्स दिए गए हैं, अनुच्छेद दिए गए हैं, इनमें क्या-क्या प्रावधान कहा गया है, ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइए। निम्न में से किस वर्ष नागरिकता अधिनियम 1955 में संशोधन नहीं किया गया था? तो इसमें जो संशोधन नहीं किया गया था वो वर्ष, वर्ष था इसमें 1963। बाकी 86, 2003 एंड 2015 इन सब में परिवर्तन किया गया था। बंदी प्रत्यक्षीकरण किन व्यक्तियों को प्राप्त नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए निवारण नज़रबंदी में गिरफ्तार व शत्रु देशीय के जो लोग होते हैं उनको यह अधिकार प्राप्त नहीं है। निम्न निम्न में से किस अनुच्छेद का व्यवहारिक प्रयोग अब तक नीति निर्माण में नहीं किया गया है? तो यह है आर्टिकल 44 जिसमें यूनिवर्सल सिविल कोड है, समान नागरिक संहिता। राष्ट्रपति के लिए महाभियोग की प्रक्रिया है अर्ध न्यायिक प्रक्रिया। लोकसभा का सचिवालय सीधे नियंत्रित होता है, तो यह नियंत्रित होता है लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा। भारत में योजना आयोग का सृजन किया गया था, तो यह योजना आयोग का सृजन किया गया था मंत्रिमंडल के एक सामान्य से प्रस्ताव के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से कौन सा एक राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन में शामिल नहीं है? तो यह इसका जो ऑप्शन है ए तिलहन शामिल नहीं है, बाकी गेहूं, चावल, दाल ये तीनों शामिल है। फिलिप्स वक्र किसके मध्य संबंध को व्यक्त करता है? तो यह व्यक्त करता है यहाँ पर मुद्रास्फीति एवं बेरोजगारी के संबंध को। नीलगाय निम्न में से किस कुल में आती है? तो यह आती है हिरण के कुल में। कौन सा विटामिन वसा में घुलनशील नहीं है? तो विटामिन बी घुलनशील नहीं है वसा में। गैसीय स्थिति में पाया जाने वाला हार्मोन कौन सा है? तो इस हार्मोन का नाम है यहाँ पर एथिलीन।
अग्नाशय को पाचन रस के उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन है, कौन सा है? तो सिक्रीटीन हार्मोन है ये। रुधिर के प्लाज्मा में निम्न में से किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? तो यह निर्मित होती है लिम्फोसाइट के द्वारा। हैलोजनों में सबसे अधिक सक्रियशील कौन है? तो यहाँ जो सबसे अधिक सक्रियशील है उसका नाम है फ्लोरीन। मतदान के समय मतदाताओं की उंगली पर निशान लगाने वाली स्याही में सिल्वर नाइट्रेट मुख्य अवयव होता है, तो इसका नाम है यहाँ पर सिल्वर नाइट्रेट। निम्न में से क्या रासायनिक प्रक्रिया नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी, पानी का भाप में बदलना, यह रासायनिक प्रक्रिया नहीं है। कागज का जलना, भोजन का पकना, दूध का दही में बनना, सभी रासायनिक प्रक्रिया हैं। किस प्रक्रिया में भौतिकी व रासायनिकी दोनों परिवर्तन होते हैं? तो यहाँ पर ऑप्शन बी, ग्लोब बत्ती का जलना। यहाँ पर जो होता है यह एक भौतिक और रासायनिक दोनों ही प्रक्रियाएं होती है इसमें। अगला प्रश्न है, अर्धचालक का प्रतिरोध गर्म करने पर क्या होता है? तो यहाँ पर जो प्रतिरोध होता है वो घटता रहता है। यहाँ पर किसी डेटाबेस में पंक्ति का दूसरा नाम है क्या है? तो इसका नाम होता है फील्ड। इंटरलिमिटेड रिकॉर्ड के समूह को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है डेटाबेस। यदि आप सिग्नल को डिग्रेड किए बिना नेटवर्क की लंबाई बढ़ाना चाहें तो आपको क्या प्रयोग करना होगा? तो यहाँ पर प्रयोग करना पड़ेगा हमें रिपोर्टर का। रिपोर्टर का प्रयोग करके हम उसकी जो यहाँ पर लेंथ है उसको बढ़ा सकते हैं। किस टोपोलॉजी में नेटवर्क कंपोनेंट एक ही केबल से कनेक्ट किए जाते हैं? तो इस टोपोलॉजी का नाम है पर बस टोपोलॉजी। मालवेयर के आक्रमण के लक्षण हैं, इनमें से क्या है? कुछ फाइलों का खो जाना, सिस्टम का धीमा चलना, ड्राइव का प्रवेश योग्य से ना होना, उपरोक्त सभी। तो इसके सभी ऑप्शन सत्य हैं। फ्राइडे थर्टीन तथा सिक्स फोर एट उदाहरण है किस प्रकार के? तो यह एक प्रकार का वायरस का उदाहरण है ये जो कि कंप्यूटर में पाया जाता है, कंप्यूटर को नष्ट करने के लिए, उसके डेटा को नष्ट करने के लिए। यदि कंप्यूटर अपने आप रिबूट हो जाता है तो यह प्रायः होता है, क्या होता है ये? तो यह प्रायः वायरस के कारण होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक सेवा आयोग के सदस्यों की बर्खास्तगी व निलंबन किस आर्टिकल के तहत होता है? तो यह आर्टिकल यहाँ पर जो काम करता है वो है 317 आर्टिकल 317। राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो इनका कार्यकाल 3 वर्षों का होता है। राष्ट्रीय बाल संरक्षण अधिकार की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना जो की गई थी वर्ष है यहाँ पर 2007। एनजीटी मतलब नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के पहले अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो यहाँ पे थे लोकेश्वर सिंह पंत। मध्य प्रदेश राज्य महिला आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो मध्य प्रदेश राज्य महिला आयोग की स्थापना 26 नवंबर 1999 को की गई थी।
भारत के प्रथम नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन थे? तो ये थे वी नरहरि राव। वित्त आयोग द्वारा दी गई सिफारिशों की प्रवृत्ति होती है किस प्रकार की? सलाहकारी होती है, बाध्यकारी होती है, ना तो सलाहकारी ना ही बाध्यकारी, या दोनों होती है। तो वित्त आयोग के द्वारा जो दी गई सिफारिशें होती है वह सलाहकारी होती हैं, एडवाइजरी होती हैं ये। भारत सरकार ने सितंबर 2020 में खनिज संसाधन और भूविज्ञान के क्षेत्र में सहयोग के लिए किस देश के साथ समझौता किया? तो यह देश यहाँ पर फिनलैंड। किस राज्य सरकार ने इंदिरा रसोई योजना की शुरुआत की है? तो यह सरकार है यहाँ पर राजस्थान सरकार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा गरीब कल्याण रोजगार योजना की शुरुआत कहाँ से की गई? तो यह योजना शुरू की गई बिहार से। भारत के सबसे लंबे नदी रोपवे 1.8 किलोमीटर की जो है का निर्माण किस नदी पर किया जाएगा? तो यह जो नदी है ब्रह्मपुत्र नदी है। भारत का पहला इलेक्ट्रिक वाहन किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो यह जो इलेक्ट्रिक वाहन है ये स्थापित किया जाएगा भारत के तमिलनाडु राज्य में। अफ्रीका का वह अंतिम देश जिसे अगस्त 2020 में डब्ल्यू एच ओ ने पोलियो मुक्त घोषित कर दिया, वह देश कौन सा है? तो वह देश है नाइजीरिया। पुस्तक कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग किस व्यक्ति के कार्यकाल पर आधारित है? तो इस ये व्यक्ति हैं, यह है वेंकैया नायडू। वेंकैया नायडू के ऊपर यह आधारित पुस्तक है। मध्य प्रदेश के किस जिले में पहली बार नेकी की दीवार के तर्ज पर शिक्षा की दीवार तैयार की गई है? तो यह जिला है इंदौर जिला। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तर्ज पर मध्य प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना कब शुरू की थी? तो यह शुरू की थी 25 सितंबर 2020 को। मध्य प्रदेश में वन्य जीवों के शेल्टर होम बनाने का प्रस्ताव किस स्थान पर रखा गया है? तो यह वन विहार में रखा गया है जो कि भोपाल में स्थित है। हाल ही में मध्य प्रदेश के एथलेटिक्स संघ का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो एथलेटिक्स संघ का जो अध्यक्ष बनाया गया है वो है अमानत खां को। हाल ही में स्वामित्व योजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश के कितने जिलों का चयन किया गया है? तो यह जिलों की संख्या है यहाँ पर तीन जिले। निम्न में से किस देश ने मृत्यु के लिए वायु प्रदूषण को एक जिम्मेदार कारक माना है? तो यह देश है यूके, मतलब यूनाइटेड किंगडम। निम्न में से कौन विश्व की सबसे मूल्यवान टू व्हीलर निर्माता कंपनी बन गई है? तो उस कंपनी का नाम है यहाँ पर बजाज ऑटो। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा अतिरिक्त भोजन जरूरतमंदों को उपलब्ध कराने के लिए किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो इस ऐप का नाम है यहाँ पर आहार ऐप। आहार ऐप के द्वारा यह सुविधा प्रोवाइड कराई जा रही है। तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारा टेस्ट नंबर 23 था, फुल लेंथ नंबर 3, यह कंप्लीट हो गया है। आई होप, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को सभी टेस्ट बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो रहे होंगे। आप इन्हें खुद देखिए, बार बार सुनिए और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।
दोस्तों इस वीडियो को यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं, यूट्यूब पर देख रहे हैं, इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं, जहां भी देख रहे हैं, आप इस वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों के साथ वाइडली शेयर करिए। चलिए फिर से मुलाकात होगी। Have a good day. जय हिंद, जय भारत।